बिहार में बाढ़ से हाहाकार, कोसी, गंडक, बागमती का कोहराम, जल प्रलय में फंसा बिहार। क्या रिपीट होगा 2008, वो साल जब बाढ़ ने उत्तरी बिहार को कर दिया था तबाह। एक बार फिर बाढ़ से बिहार बेहाल, खौफ में अररिया, किशनगंज, गोपालगंज, शिवहर, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, सिवान, मधेपुरा, मधुबनी, दरभंगा, सहरसा और सारण में भी जल तांडव से लोग भयभीत। बिहार में भयंकर जल प्रलय आ चुका है, जिससे बिहार का 16 जिला प्रभावित है। कोसी, गंडक और बागमती रौद्र रूप ले चुकी है। गंगा में महानंदा जैसी नदियां का जलस्तर बढ़ा हुआ है। नतीजन अररिया, किशनगंज, गोपालगंज, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, सिवान, मधेपुरा, मधुबनी, दरभंगा, सहरसा और सारण जिले जल तांडव झेल रहा है। वजह बाढ़ से हाहाकार मचा हुआ। बताया जा रहा है कि अब तक इन जिलों की 10 लाख आबादी बाढ़ के चपेट में आ गई है। लोग बेघर हो रहे हैं, घर छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर पलायन कर रहे हैं। निचले इलाके सबसे अधिक प्रभावित हैं। इस भयानक जल त्रासदी को देखकर 2008 की यादें ताजा हो गई है। ये वो साल था जब भयानक जल प्रलय का शिकार बिहार हुआ था। 520 से अधिक लोगों ने जान गंवाई थी। लाखों लोगों का घर तबाह हो गया था। खेतों में रेत के टीले जमा हो गए थे, जिससे खेती वाले जमीन भी तबाह हो गए थे। 2008 की उस जल त्रासदी का असर आज भी बिहार में देखने को मिलता है और अब 2024 में भी जल तांडव जारी है। नेपाल में भारी बारिश का असर बिहार में दिख रहा है। नेपाल में भी बाढ़ से कोहराम मचा हुआ है। अब तक डेढ़ से 200 लोगों ने जान गंवाई है, जबकि बाढ़ से बड़ा नुकसान भी देखने को मिल रहा है। नेपाल में भारी बारिश और बाढ़ का असर बिहार में व्यापक रूप से देखने को मिल रहा है। उत्तरी बिहार बाढ़ के प्रकोप में है। बिहार के चार जिलों में सात स्थान पर तटबंध टूटने की घटना हुई है। सीतामढ़ी जिले में बेलसंड प्रखंड के मदकौल और रौली रुपौली तथा रुन्नी सैदपुर प्रखंड के तिलक ताजपुर एवं खंडवा में तटबंध टूट गया है। इसके साथ ही पश्चिमी चंपारण जिले में बघा एक प्रखंड के खैरटवा गांव में तथा शिवहर जिले के तरियानी प्रखंड में छपरा में भी तटबंध टूट चुका है। राहत बचाव के लिए एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीमें लगी है। बीते 24 घंटों में सात तटबंध टूट गए हैं। प्रशासन राहत और बचाव के काम में लगा हुआ है। कोसी को बिहार का शोक कहा जाता है। ये रास्ता बदलने के लिए भी बदनाम है। हर साल की तरह इस साल भी कोसी उफान पर है। कोसी नदी को अब तक के सबसे भयानक रूप में देखा जा रहा है। दरभंगा किरतपुर प्रखंड क्षेत्र के भूभौल गांव में कोसी नदी के तटबंध टूटने के बाद भारी तबाही देखने को मिली। बांध टूटने तथा अचानक तेज बहाव पानी आने से भूमौल गांव में पति पत्नी सहित तीन लोग पानी के तेज बहाव में बह गए। बिहार में 16 जिले प्रभावित हैं। बिहार के आपदा प्रबंधक विभाग के अनुसार गंडक, कोसी, बागमती, महानंदा एवं अन्य नदियों में आई बाढ़ के कारण 16 जिले पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, अररिया, किशनगंज, गोपालगंज, शिवहर, सीतामढ़ी, सुपौल, सिवान, मधेपुरा, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, मधुबनी, दरभंगा, सारण एवं सहरसा के पचपन प्रखंडों में दो सौ उनहत्तर ग्राम पंचायतों की करीब नौ दशमलव नौ शून्य लाख आबादी प्रभावित हुई है। अब सवाल है, हर साल बिहार बाढ़ की चपेट में आता है, ऐसे में बिहार को बाढ़ की बदहाली से रोकने के लिए क्या कदम उठाए जा रहे हैं? बाढ़ के दौरान सरकार कहती है हम अगले साल के लिए बेहतर स्थिति में रहेंगे, मगर हर दर साल बीत रहा है और स्थिति एक सी है।